Hi everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आजकल मौसम ने भी अपना करवट बदल दिया है और इस फरवरी के महीने में भी मार्च वाली फीलिंग से आने लगी है। तो चलिए हम बनाते हैं फ्रेश फ्रेश इंग्रेडिएंट्स से smoothie, जो सबके मन को बहुत भाती है। मैंने अपने खेतों से स्ट्रॉबेरीज़ कलेक्ट कर लिए हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने अकॉर्डिंग टू वन पर्सन बनाया है ये। सबसे पहले मैंने स्ट्रॉबेरीज़ क्लीन कर लिए हैं और इसके ग्रीन पार्ट्स में अलग कर लेती हूँ और इसके छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेती हूँ मैं। फ्रेंड्स, आप इसे एक बार ज़रूर बना के देखना। मैंने यहाँ पर यूज़ किया है strawberry, एप्पल एंड coconut. ये बहुत ही Healthy drink बन के तैयार होती है। एप्पल को भी छोटे छोटे पीसेस कर लेती हूँ मैं। मैंने जी यहाँ coconut लिया है ना, ये smoothie को और भी ज़्यादा स्मूथ बना देती है और क्रीमी टेक्सचर आती है इससे। मैंने coconut भी निकाल लिए हैं। coconut की जो स्किन वाले पार्ट्स होते हैं ना, उसे आप हटा भी सकते हो। मैंने ऐसे ही यूज़ किया है। अब इसके भी छोटे छोटे पीसेस कर लेती हूँ मैं। सारे फ्रूट्स कटिंग हो चुके हैं। अब मैं इसे जार में डाल देती हूँ। स्वीट इन्हेंस के लिए मैंने यहाँ पे लिया है गुड़ और 30 ml के करीब में water ऐड कर रही हूँ मैं। आप चाहे तो यहाँ पे चिल्ड मिल्क यूज कर सकते हो। और मैं सर्विंग के लिए ये जार लिया है मैंने। देखिए फ्रेंड्स, हमारे smoothie रेडी हो चुके हैं बिल्कुल। अब मैं इसे सर्व कर लेती हूँ। गार्निश कर दिया है वन strawberry से। अब मैं डाल देती हूँ रोस्ट किया हुआ है ये सीड्स, जिसमें मैंने यूज किया है chia seed, flax seed, pumpkin seed, watermelon seeds. ये सीड्स बहुत अच्छे होते हैं हेल्थ के लिए हमारे। चलिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको टेस्ट करके बताती हूँ इसका फ्लेवर कैसा आ रहा है। देखने में तो ये बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। हम्म, ये बहुत tasty drink बन के तैयार हुई है। इसका टेक्सचर क्रीमी क्रीमी सा है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना, बच्चों को ये बहुत पसंद आने वाली है। अगर मेरी वीडियोज़ आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक कर लें और चैनल में अगर नए हो तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मैं ऐसे Healthy Healthy और इजी रेसिपी लेके आते रहूँगी आप सबके लिए। अब मैं मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए आप इस रेसिपी को एंजॉय करें।
और अपना डे रैप अप करें सॉफ्ट smoothie के साथ में। Take care, bye bye and stay healthy.